Hello Bachchon, तो कैसे आप सभी लोग आ गए आप सभी के सामने एक नई टेस्ट सीरीज के साथ, जो कि क्लास ट्वेल्थ का पांचवा चैप्टर का सेकेंड टेस्ट है। जी हाँ, इससे पहले चैप्टर फाइव का पहला टेस्ट हो चुका है, ये टेस्ट टू है। और उससे पहले चैप्टर वन, टू, थ्री, फोर के टेस्ट मैंने ले रखे हैं और उन सारे टेस्ट के जो लिंक हैं वो आपको प्लेलिस्ट मिल जाएंगे और प्लेलिस्ट का जो लिंक है ये ऊपर आई बटन में मिल जाएगा, तो वहाँ पर आप क्लिक करेंगे और वहाँ से आपको सारा इन्फॉर्मेशन मिल जाएगा और सारी टेस्ट सीरीज को अटेंड कर लेंगे। तो चलिए बिना देरी किए हुए स्टार्ट करते हैं हम लोग अपना ये टेस्ट सीरीज, जो कि स्टार्ट होता है ऑब्जेक्टिव से। चलिए सबसे पहला क्वेश्चन कहता है haemophilia A is due to. जी हाँ, हेमोफीलिया ए किसके कारण होता है? आपके पास एक क्वेश्चन आ रहा है, कह रहा है कि हेमोफीलिया ए किसके कारण होता है, मतलब हेमोफीलिया एक बीमारी है और जो कि दो प्रकार के होते हैं, हेमोफीलिया ए और हेमोफीलिया बी, मैंने बताया था क्लास में आपको। तो आप बताएंगे कि हेमोफीलिया ए किसके कारण होता है? फैक्टर एट की वजह से होता है, फैक्टर सेवन की वजह से होता है, फैक्टर फाइव की वजह से होता है या फैक्टर सिक्स की वजह से होता है। ये चार ऑप्शन आप सभी के सामने है, तो बताइए चारों में से सही आंसर क्या हो जाएगा। हेमोफीलिया ए किसके कारण होता है, कौन से फैक्टर के कारण होता है, बताइए कौन से फैक्टर होता है जिनके कारण होता है, जल्दी बताइए फटाफट से। कमेंट बॉक्स आपको आंसर लिखने हैं, ए होगा, बी होगा, सी होगा या डी होगा, बताइए क्या होगा। क्वेश्चन नंबर वन का आंसर जी बताइए क्या होगा। जी सही, फैक्टर नंबर एट। जी हाँ, ऑप्शन नंबर ए सही कर लेंगे, फैक्टर एट। फैक्टर एट की वजह से हेमोफीलिया क्या होता है, हेमोफीलिया ए होता है, फैक्टर एट की वजह से। ए टिक आउट कर लेंगे। हम लोग दूसरे क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। जो हमारे सामने दूसरा क्वेश्चन आ रहा है वो है सिकल सेल एनीमिया। जी हाँ, sickle cell anaemia, anaemia is, sickle cell anaemia है, क्या है वो? एक्स लिंक्ड रिसेसिव इनहेरिटेंस है, ऑटोजोमल डोमिनेंट इनहेरिटेंस है, ऑटोजोमल रिसेसिव इनहेरिटेंस है, एक्स लिंक्ड डोमिनेंट इनहेरिटेंस है, बताइए क्या है? एक्स लिंक्ड अप्रवाही वंशानुक्रम है, है ना, ऑटोजोमल प्रभावी वंशानुक्रम है, ऑटोजोमल अप्रभावी वंशानुक्रम है या एक्स लिंक्ड प्रभावी वंशानुक्रम है, बताइए इसमें से क्या आंसर होगा। चार ऑप्शन आप सभी के सामने है, तो बताइए कि सिकल सेल एनीमिया नामक जो डिजीज है, रोग है, जिसमें आरबीसी सिकल की तरह हो जाता है, तो बताइए उसमें से कौन सा वो, वो कौन सा है, ये किस प्रकार का ट्रेट है, ये किस प्रकार का लक्षण है, बताइए। ऑप्शन नंबर आपके पास चार है, कौन सा ऑप्शन सही होगा फटाक से बताइए आप। टू का, जी हाँ बताइए क्वेश्चन नंबर टू का सही आंसर क्या होगा, जल्दी से बताओ, कमेंट बॉक्स में फटाफट आंसर लिखो। हाँ कमेंट बॉक्स में लिखो फटाफट आंसर क्या होगा, जल्दी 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 जल्दी, टू फास्ट फास्ट फास्ट। हाँ क्या लिखे नहीं, अरे यार ऑप्शन नंबर सी इसका सही आंसर होगा, ऑटोजोमल रिसेसिव इनहेरिटेंस, ऑटोजोमल अप्रभावी वंशानुक्रम, ये ऑटोजोमल रिसेसिव इनहेरिटेंस डिजीज है। जी हाँ, ये चौवालीस क्रोमोजोम में से एक क्रोमोजोम में गड़बड़ी होने की वजह से होता है, ये ऑटोजोमल डिजीज है। ठीक है, तो चलिए हम लोग अपने अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। हमारा अगला क्वेश्चन आ रहा है क्वेश्चन नंबर थ्री, वो कहता है A plant having a genotype A A B B C C will produce dash kind of gametes. A A capital B small b C C genotype वाला पौधा, डैश प्रकार के युग्मक उत्पन्न करता है। बताइए, आपके पास यहाँ पे तीन प्रकार के अलग अलग गैमेट्स दिए हुए हैं, तीन जोड़े प्रकार के दिए हुए हैं, ठीक है। इस जोड़े में से आपको गैमेट्स निकालने हैं कि कितने प्रकार के गैमेट्स बनेंगे। गैमेट बनाने का तरीका मैंने बेटा बता दिया था आप सभी को कैसे बनाएंगे गैमेट, तो बिल्कुल उसी आधार पर आप बताइए इसके क्या आंसर होंगे। कितने प्रकार के गैमेट बनेंगे, पांच प्रकार के बनेंगे, चार प्रकार के बनेंगे, तीन प्रकार के या दो प्रकार के। How many types of gametes are formed by the capital A capital A capital B small B capital C capital C. बताओ कितने प्रकार बनेंगे। आपके पास ऑप्शन है चार टो, बताओ फटाफट कमेंट बॉक्स आंसर लिखो, हक्कड़ बक्कड़ बम्बा वो करके लिखो फटाक से, बताओ क्या होगा। ज्यादा दिमाग नहीं लगाना इस क्वेश्चन में, फटाफट बताओ क्या होगा। अरे हाँ, ऑप्शन नंबर डी सही आंसर है, डी डी जी टू टू, दो प्रकार के गैमेट बनेंगे, ज्यादा नहीं बनेंगे, दो प्रकार के गैमेट बनेंगे। हम्म चलिए अब हम लोग बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ से। अगला क्वेश्चन जो चौथा नंबर क्वेश्चन करता है, if a hybrid expresses a character it is called. यदि कोई संकर किसी लक्षण को अभिव्यक्त करता है तो उसे कहा जाता है। बताओ बेटा, अगर कोई हाइब्रिड कैरेक्टर को एक्सप्रेस करता है तो वो क्या कहलाता है? एपीस्टेसिस कहलाता है, डोमिनेंट कहलाता है, कोडोमिनेंस कहलाता है, रेसेसिव कहलाता है, क्या कहलाता है? एपीस्टेसिस है ना, उसके बाद प्रभावी कहलाता है, स्वप्रभावी, अप्रभावी, क्या कहलाता है? आपके पास चार ऑप्शन है, चार ऑप्शन में सही आंसर क्या होगा उसमें टिक मार दो फटाक से। बताओ बेटा क्या होगा? ए होगा, बी होगा, सी होगा, डी होगा। अक्कड़ बक्कड़ बम्बे बो अस्सी नब्बे पूरे सौ। बताओ क्या होगा फटाक से बताओ क्या होगा, क्या होगा। मेरे ख्याल से डी नहीं होना चाहिए, ए भी नहीं होना चाहिए, तो बी और सी होता, दोनों में से कौन होगा? जल्दी बताओ, फटाफट बताओ क्या होगा। हम्म, बताओ बताओ बताओ। अरे यार बी नंबर इसका सही आंसर है, डोमिनेंट। कोई भी हाइब्रिड तब एक्सप्रेस होता है जब वो डोमिनेंट हो जाता है, है ना। तो चौथा नंबर क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा? बी। तो बी में टिक आउट कर लेंगे, फटाफट लिखते जाएंगे आप लोग, ठीक है। चलिए फाइव नंबर क्वेश्चन की तरफ हम लोग बढ़ते हैं। पांचवा नंबर क्वेश्चन का था, why haemophilia a disease that is more commonly seen in male. Haemophilia एक ऐसी बीमारी है जो आमतौर पर पुरुषों में अधिक क्यों देखी जाती है? बेटा बताओ, हीमोफीलिया एक बीमारी है जो अधिकतर मेल में दिखाई देती है, फीमेल में उतना नहीं दिखाई देता, लेकिन मेल में अधिकतर दिखाई देता है। बताओ किस कारण से, क्यों? नंबर ए में कहता है the disease is Y linked, number B में कहता है the disease is X linked, number C में कहता है बोथ ए एंड बी, और नंबर डी में कहता है नन ऑफ अबव। मैं हिंदी में पढ़ता हूँ, बीमारी वाई लिंक्ड है, बीमारी एक्स लिंक्ड है, दोनों हो सकता है वाई एक्स, ए और बी दोनों होगा, या इनमें से कोई नहीं होगा। बताओ क्यों होता है ऐसा, बताओ। क्वेश्चन नंबर फाइव के चार ऑप्शन है आपके पास, चार ऑप्शन में से कौन होगा सही से फटाक से बताओ। नहीं होता विश्वास तो मैं ठेला वाले के बारे में जानता हूँ जो आप लोग के बारे में तारीफ हमेशा करता है कि आप बहुत ब्रिलियंट है, आप इस चीज़ का आंसर जानते हैं। बताइए फटाफट कि बताइए इसका आंसर क्या होगा। क्वेश्चन नंबर फाइव का सही आंसर क्या होगा? जी ठीक है, हाँ फटाफट बताओ।
सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। जी हाँ, option number B, the disease is X linked. ये बीमारी एक्स लिंक्ड होता है और पुरुषों में मतलब मेल में एक ही एक्स क्रोमोसोम होता है, एक वाई होता है, इसलिए उसमें जल्दी हावी हो जाता है, जल्दी प्रभावी हो जाता है उस पर, ठीक है, इसलिए ऑप्शन नंबर बी टिक आउट कर लेंगे। चलिए क्वेश्चन नंबर सिक्स की तरफ बढ़ता है। क्वेश्चन नंबर सिक्स कहता है in human child sex is determined by, मानव शिशु में लिंग का निर्धारण होता है किसके वजह से होता है? Size and number of sperm in semen, size of egg to be fertilized, है ना, नंबर सी में होगा सेक्स क्रोमोसोम ऑफ फादर, या नंबर डी में सेक्स क्रोमोसोम ऑफ मदर। बताओ बेटा क्या होगा? वीर्य में शुक्राणु का आकार और संख्या, निषेचन किए जाने वाले अंडे का आकार, पिता के लिंग गुणसूत्र, माता के लिंग गुणसूत्र। बताओ किसी भी बच्चे का जो सेक्स डिटरमाइन किया जाता है कि वो लड़का होगा लड़की, इसके लिए कौन जिम्मेदार है, चारों में से कौन? इसका आंसर हंड्रेड परसेंट तुमको मालूम होगा। बताओ कौन जिम्मेदार है, फटाफट बताओ। क्वेश्चन नंबर सी के सही आंसर क्या होंगे, सिक्स के सही आंसर क्या होंगे, बताओ बताओ। क्वेश्चन नंबर सिक्स का सही आंसर हो जाएगा बेटा ऑप्शन नंबर सी। जी हाँ, सी में टिक आउट कर लेंगे। पिता के लिंग गुणसूत्र, सेक्स क्रोमोसोम ऑफ फादर। जी हाँ, फादर में दो प्रकार के क्रोमोसोम पाए जाते हैं, एक्स एंड वाई, इसीलिए वही जिम्मेदार है। एक्स देगा तो, अ, डॉटर हो जाएगी, वाई देगा तो सन हो जाएगा, ठीक है। तो चलिए हम लोग अगले क्वेश्चन पर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन क्वेश्चन नंबर सेवन आ रहा है हमारे सामने, कहता what is the mode of inheritance of phenylketonuria? Autosomal recessive, है ना, autosomal dominant, sex linked recessive या सेक्स लिंक्ड डोमिनेंट। बताओ बेटा फिनाइल कीटोनुरिया की वंशागति का तरीका क्या है? ये ऑटोजोमल अप्रभावी होता है, ऑटोजोमल प्रभावी होता है, सेक्स लिंक्ड अप्रभावी होता है या सेक्स लिंक्ड प्रभावी होता है। बताओ क्या होगा सही आंसर? फिनाइल कीटोनुरिया किसके वजह से होता है? इस चारों में से कौन सा सही आंसर होगा? क्वेश्चन नंबर सात, बताओ क्वेश्चन नंबर सेवन का सही आंसर क्या हो जाएगा? फटाफट बताओ, कमेंट बॉक्स आंसर लिखो बेटा, फटाफट लिखो, लिखो, टाइम बहुत कम है, मुश्किल से पांच से दस सेकंड लेना है क्वेश्चन सॉल्व करने में, ज्यादा टाइम नहीं लेना है। हाँ जल्दी बताओ बेटा, इसका सही आंसर हो जाएगा option number A, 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 A में टिक आउट करो। ऑटोजोमल रिसेसिव डिजीज है ये, कैसा बीमारी है ये? ऑटोजोमल रिसेसिव डिजीज है ये, कैसा? फिनाइलकीटोनुरिया ऑटोजोमल रिसेसिव डिजीज है। ये चौवालीस क्रोमोजोम में से एक क्रोमोजोम के अंतर्गत खराबी होने की वजह से होता है और ये रिसेसिव डिजीज है, ठीक है। होगा, इसके करेक्टर अंदर में हाइड होंगे, आने वाले जनरेशन में दिख सकता है, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर एट की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर एट का था point mutation involve, point mutation शामिल होता है, बिंदु उत्परिवर्तन शामिल होता है किसमें? Change in single base pair, deletion, insertion, duplication. बताओ एक क्षार जोड़ी में परिवर्तन या विलोपन या सम्मिलन या दोहराव, बताओ क्या होगा बेटा? चार ऑप्शन है आपके सामने, क्वेश्चन नंबर एट के चार ऑप्शन है, चार ऑप्शन में से सही आंसर क्या हो जाएगा फटाफट से बताओ। क्वेश्चन नंबर एट, हाँ बताओ, कमेंट बॉक्स आंसर करो फटाफट, क्या होगा सही आंसर इसका?
हो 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 बेटा इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। जी हाँ, ए में टिक आउट कर लो, change in single base pair. हाँ, पॉइंट म्यूटेशन कहाँ से स्टार्ट होता है? डीएनए के अंदर जो सिंगल बेस होता है, सिंगल बेस पेयर, उसी के जगह पर स्टार्टिंग होता है और आगे चेंज होते जाता है। तो जिस जगह पे स्टार्ट हुआ उसी पॉइंट को हम लोग बोलते हैं पॉइंट म्यूटेशन। जी हाँ बेटा, टिक आउट कर लो ए नंबर ऑप्शन, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन पर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन आता है क्वेश्चन नंबर 9, कहता है Down syndrome was first describe in the year. Down syndrome का पहली बार वर्णन किस वर्ष में किया गया था? डाउन सिंड्रोम एक बीमारी है जिसमें नंबर ऑफ क्रोमोसोम बढ़ जाता है, एक क्रोमोसोम बढ़ जाता है, 46 के जगह 47 हो जाता है। इस बीमारी का सबसे पहले डिस्क्रिप्शन जो चर्चा है किस ईयर में किया गया था? 1962 में, 1866 में, 1856 में या 1863 में? बेटा बताओ कब किया गया था। क्वेश्चन नंबर 9 आपके सामने हाजिर है, बताओ इसका सही आंसर क्या होगा। बताओ बताओ फटाफट बताओ, डिफिकल्ट लग रहा है, कौन सा होगा बेटा? Option number B tick out कर लो, बी सही आंसर है। 1866 में इसका डिस्क्रिप्शन किया गया था सबसे पहले, ठीक है। चलिए हम लोग इस टेस्ट सीरीज के लास्ट ऑब्जेक्टिव की तरफ बढ़ते हैं। जो लास्ट ऑब्जेक्टिव है 10 नंबर ऑब्जेक्टिव, कहता Turner syndrome is caused by. एक बीमारी होता है टर्नर सिंड्रोम जिसमें क्रोमोसोम की संख्या घट जाती है, 46 के जगह 45 हो जाता है। बताओ बेटा किसकी वजह से टर्नर सिंड्रोम होता है? Absence of chromosome, absence of one of the X chromosome, trisomy of chromosome number 21, additional copy of chromosome X. बताओ गुणसूत्र की उपस्थिति, एक्स गुणसूत्र में से एक की अनुपस्थिति, क्रोमोसोम नंबर की ट्राइसोमी 21, गुणसूत्र एक्स के अतिरिक्त प्रति। बताओ बेटा क्या होगा, किसकी वजह से टर्नर सिंड्रोम हो जाता है? क्वेश्चन नंबर 10 लास्ट क्वेश्चन है ये, बताओ बताओ बेटा। मैंने क्या कहा, एक क्रोमोसोम घट जाता है तो भैया एक्स क्रोमोसोम कितने होते हैं? दो होते हैं, दो में से एक चला जाएगा, ये ऑप्शन नंबर बीस का सही आंसर हो जाएगा। बी में टिक आउट कर लो, absence of one chromosome of the X chromosome, दो एक्स में से एक एक्स का विलुप्त हो जाना, गायब हो जाना बेटा, तब होगा क्या? टर्नर सिंड्रोम। चलिए ठीक है, हम लोगों ने ऑब्जेक्टिव कर लिया फिनिश। अब हम लोग बढ़ रहे हैं सेकंड स्टेप की तरफ इसी टेस्ट का, जिसमें आ रहे हैं सब्जेक्टिव, जो कि 5 सब्जेक्टिव है, दो दो मार्क्स के, कुल मिला के 10 सब्जेक्टिव, 10 मार्क्स के हो गए सब्जेक्टिव, ठीक है। तो चलिए देख लेते हैं, मैंने बत-, पहले ही बता रखा है कि इसका जो आंसर होगा वो आपको कहाँ मिल जाएगा बेटा, आपको कहाँ मिल जाएगा? पीडीएफ के फॉर्म में मिल जाएगा। कहाँ पे? Telegram में। पीडीएफ के फॉर्म में Telegram में मिल जाएगा और Telegram का लिंक इसी वीडियो के कमेंट बॉक्स में मिल जाएगा। फटाक से Telegram को डाउनलोड करेंगे और यहाँ से इसका आंसर निकाल लेंगे। फिलहाल मैं कुछ कुछ बता देता हूँ क्वेश्चन के बारे में। चलिए, कहता है write the result come from Morgan Morgan's experiment of dihybrid cross in Drosophila. बेटा बताओ ड्रोसोफिला में मॉर्गन के द्वारा द्विसंकरण क्रॉस के प्रयोग से प्राप्त परिणाम लिखिए। मॉर्गन ने जो ड्रोसोफिला मेलानोगेस्टर नामक मक्खी पे, जो कि फल मक्खी एक प्रकार का फ्रूट वाला है, उस पर जो अपना एक्सपेरिमेंट किया था, तो उसके रिजल्ट के बारे में जो है लिखने का आता है, किस प्रकार का रिजल्ट प्राप्त हुआ था, उससे क्या निकला था, कितना रेशियो वगैरह निकला था वो, ठीक है। सेकंड क्वेश्चन कहता है write cause study of haemophilia. Haemophilia की केस स्टडी को लिखें। बेटा हेमोफीलिया जो होता है वो किस किस के सिस्टम लिखेंगे, तो सबसे पहले एक नॉर्मल फीमेल को लेंगे, मतलब एक सामान्य महिला को लेंगे, एक हेमोफिलिक मेल को लेंगे, एक ऐसा पुरुष को लेंगे जिसको हेमोफिलिया, दोनों को क्रॉसिंग करेंगे, उसमें परसेंटेज निकल जाएगा कि उससे होने वाले जो डॉटर और सन है, बेटा बेटी है, उसको कितना परसेंटेज चांसेस है हेमोफिलिया होने का, हेमोफिलिया नहीं होने का। इसी प्रकार से तीन केसेस लेकर हम लोग काम करेंगे, जो कि मैंने क्लास में बता रखा है, आंसर शीट में इसका आंसर मिल जाएगा, ठीक है। अब हमारे पास जो तीसरा क्वेश्चन आ रखा था, define thalassemia shortly and also write their type. Thalassemia को संक्षेप में परिभाषित कीजिए तथा उनके प्रकार को भी लिखिए। बेटा बताया जा रहा है क्या कि थैलेसीमिया के टाइप को लिखें, ठीक है, और उसके उसको परिभाषित भी करेंगे थैलेसीमिया किस प्रकार का बीमारी है, है ना, और ये क्या कितने प्रकार के होते हैं, इसको लिखना, अल्फा थैलेसीमिया, बीटा थैलेसीमिया। तो मैंने कई सारे टाइप दे रखे हैं, आप लोग देख के वहां से लिख सकते हैं, ठीक है। उसके बाद कहता है question five, write some following ways of, है ना, detection and diagnosis of cancer. Cancer की पहचान और निदान के कुछ निम्नलिखित तरीके। बेटा कैंसर किस वजह से होता है, किस कारण से होता है, उसको लिखना है, ठीक है, और उसके क्या क्या जांच हैं, किस डायग्नोसिस से वो पता चल पाता है कैंसर हुआ है कि नहीं हुआ, उसके बारे में आपको लिखना है यहाँ पे, ठीक है। पांचवा नंबर क्वेश्चन कहता है if the blood group of father is I A I O, तो आई ए आई ओ का मतलब हो जाता है ये ब्लड ग्रुप ए है, ठीक है, ओ यहाँ पे रेसेसिव है, ए डोमिनेंट है, इसलिए ब्लड ग्रुप ए हो गया, ठीक है। And the blood group of mother is I A I B, तो यहाँ ये भी डोमिनेंट है, ये भी डोमिनेंट है, दोनों प्रभावी है, इसीलिए यहाँ पे ब्लड ग्रुप ए बी हो जाएगा। माने मम्मी का ब्लड ग्रुप ए बी है और पापा का ब्लड ग्रुप क्या है, ए है। तो बताइए what is the blood group of offspring and how it comes so it. यदि पिता का रक्त समूह आई ए आई ओ मतलब कि ए है और माता का रक्त समूह आई ए आई बी मतलब ए बी है, तो संतान का रक्त समूह क्या होगा और कैसे आता है ये, इसे दिखाएं। बताइए बेटा, आपको क्रॉसिंग करना है, I A I O I A I B को कर देना है और क्रॉसिंग कर देना है, नीचे में जो रिजल्ट आएगा आपको पता चल जाएगा। वैसे मैं इसका आंसर दे रखा हूँ पीडीएफ में, आप वहां से ले सकते हैं, ठीक है। अब हम लोग बढ़ते हैं अपने क्वेश्चन के लास्ट स्टेप की तरफ, जो कि हर एक टेस्ट में मैं एक लॉन्ग क्वेश्चन दे देता हूं पांच नंबर का, जो कि बड़ा ही मजेदार होता है। चलिए इसको एक्सप्लेन कर लेते हैं। कहता है write five difference between linkage and crossing over. Linkage और क्रॉसिंग ओवर में पांच अंतर बताएं। बेटा लिंकेज और क्रॉसिंग ओवर में पांच अंतर बताना है आपको कि क्या क्या होता है। बहुत ईजी है, बहुत सिंपल है, आप देखेंगे आंसर समझ में आ जाएगा। लिंकेज में क्या होता है कि कैरेक्टर कई दफ़ा आते रहता है, जनरेशन में जनरेशन आते रहता है, क्योंकि वहाँ पे क्या होते हैं कि दो जीनों की जो है डिस्टेंस होती है वो बहुत ही कम होती है, जिसकी वजह से फ्रिक्वेंसी बढ़ जाती है, तो कैरेक्टर कई जनरेशन दर जनरेशन आते ही रहते हैं, है ना। क्रॉसिंग ओवर क्या है बेटा? क्रॉसिंग ओवर है एक क्रोमोजोम को दूसरे क्रोमोजोम के ऊपर से गुजरने पर, है ना, इस क्रोमोजोम के कुछ जेनेटिक इन्फॉर्मेशन दूसरे क्रोमोजोम में और दूसरे क्रोमोजोम के जेनेटिक इन्फॉर्मेशन इस क्रोमोजोम में आ जाते हैं, तो ये क्रॉसिंग ओवर कहलाता है। इसके बहुत अच्छे से डिटेल में आंसर दिए हुए हैं, आप वहाँ से ले सकते हैं इसको, ठीक है। तो बेटा आज की टेस्ट सीरीज यहीं पे खत्म करते हैं, नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं फिर एक नेक्स्ट टेस्ट सीरीज के साथ, तब तक के लिए thank you.